ओके सो गाइस, कैसे हो आप लोग? उम्मीद करता हूँ आप सभी बहुत अच्छे होंगे। और मैंने सोचा आज कुछ वीडियो की शुरुआत करते हैं कुछ डिफरेंट तरीके से। सो, अभी मैं हूँ गांव में बाहर गाइस, और वीडियो को बाहर शूट करना मुझे काफ़ी अच्छा लगता है क्योंकि पेड़ पौधे आते हैं गाइस। तो उम्मीद करता हूँ आप लोगों को देखने में काफ़ी अच्छा लगता होगा, मुझे तो काफ़ी अच्छा लगता है। वैसे आज के इस वीडियो में हमारे पास दो स्मार्टफोन है, Vivo T2X और ये है Realme C55। Guys आज हम इन दोनों स्मार्टफोन से फ़ोटो क्लिक करने वाले हैं और आज के इस वीडियो में आप लोगों के साथ शेयर करूंगा जब हम इन दोनों स्मार्टफोन से फ़ोटो क्लिक करते हैं बेस्ट फ़ोटो कौन सा स्मार्टफोन हमें प्रोवाइड करता है। दोनों स्मार्टफोन से फ़ोटो क्लिक करते हैं, सब कुछ आप लोगों के साथ शेयर करूंगा। इस वीडियो को एंड तक देखिए। मेरा नाम है प्रतीक, आप सभी देख रहे हो Tech Tok. अगर आपको वीडियो पसंद आता है ना तो प्लीज़ यार लाइक कर देना, क्योंकि आपके एक लाइक से हमें बहुत मोटिवेशन मिलता है कि हम और अच्छी वीडियो आप लोगों के लिए क्रिएट करें। वीडियो में आगे बढ़े उससे पहले इन दोनों स्मार्टफोन के कैमरा स्पेसिफिकेशन जान लो। Vivo T2X में 50 मेगापिक्सल का प्राइमरी कैमरा दिया गया है और यहाँ पर Realme C55 में 64 मेगापिक्सल का प्राइमरी कैमरा दिया गया है। चलो सबसे पहले इन दोनों स्मार्टफोन से कुछ फोटो क्लिक कर लेते हैं डिफरेंट डिफरेंट टाइप का, जो कि मैं आपके साथ शेयर कर पाऊंगा। सबसे पहले फोटो क्लिक करते हैं। यहाँ पर सबसे पहले बात करते हैं दोनों स्मार्टफोन से जब हम नॉर्मल फोटो क्लिक करते हैं। यहाँ पर देखोगे दोनों स्मार्टफोन के फोटो के अंदर क्वालिटी आपको काफ़ी बेस्ट देखने को मिल जाता है। जो डायनेमिक रेंज है इसने काफ़ी अच्छी तरीके से बैलेंस किया हुआ है। लेकिन यहाँ पर कुछ चीज़ें नोटिस करोगे, Realme C55 के अंदर आपको लाइटिंग थोड़ा ज़्यादा देखने को मिल जाएगा, ये कलर को काफ़ी हद तक बूस्ट कर दे रहा है। वहीं पर Vivo T2X के फोटो को देखोगे, एक नॉर्मल एक नेचुरल कलर में फोटो निकल कर आया है। इसने लाइटिंग को भी काफ़ी अच्छी तरीके से बैलेंस किया है। अब यहाँ पर कुछ फोटो हमने पोर्ट्रेट मोड के अंदर भी क्लिक किया है, वो भी आपके साथ शेयर करता हूँ। यहाँ पर फोटो के अंदर ब्लर इफेक्ट देखोगे, काफ़ी प्रॉपर ब्लर इफेक्ट देखने को मिलता है। फोटो के अंदर क्वालिटी भी काफ़ी परफेक्ट देखने को मिलता है। जो डायनेमिक रेंज है इसने डायनेमिक रेंज को काफ़ी अच्छी तरीके से बैलेंस किया है। लेकिन यहाँ पर एक चीज़ आपके साथ शेयर करना चाहता हूँ, Realme C55 से हम कभी कभार फोटो क्लिक करते हैं तो ये बॉर्डर को ब्लर नहीं कर पाता, ये बॉर्डर को ब्लर करना भूल जाता है या कभी-कभी ज़्यादा ब्लर कर देता है। और यहाँ पर Realme C55 के अंदर अगर आप यहाँ पे कैमरे को ओपन करते हो, यहाँ पर एक क्रोमा बूस्ट का ऑप्शन दिया गया है। अगर आप इसे ऑन करके फोटो क्लिक करोगे तो यहाँ पर जो फोटो क्लिक करोगे उसके अंदर कलर ये काफ़ी हद तक बूस्ट कर देता है। अगर ऑफ करके भी क्लिक करते हो तो यहाँ पर जो रिजल्ट निकल कर आता है आप लोग देख लीजिए, सेम रिजल्ट निकल कर आता है, क्योंकि इस स्मार्टफोन में जो क्रोमा बूस्ट का ऑप्शन दिया गया है वो वर्क कर ही नहीं रहा है। अब बात करें सेल्फी फोटोज़ के बारे में गाइस, तो एक नया स्मार्टफोन जब हम खरीदते हैं बहुत सारे सेल्फी क्लिक करते हैं, मैंने भी बहुत सारे फोटो क्लिक किए हैं गाइस। दोनों स्मार्टफोन में देखोगे 8 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा दिया गया है। हाँ, डिफरेंस ये है कि Realme C55 punch hole display के साथ में आता है और यहाँ पर Vivo T2x water drop notch के साथ में आता है। यहाँ पर कुछ सेल्फी की फोटो आप लोगों के साथ शेयर करता हूँ। यहाँ पर देखेंगे सेल्फी के अंदर काफ़ी अच्छा क्वालिटी देखने को मिल रहा है। जो डायनेमिक रेंज है इसने डायनेमिक रेंज को काफ़ी अच्छी तरीके से बैलेंस किया हुआ है। लेकिन यहाँ पर भी नोटिस करोगे Realme C55 के अंदर आपको लाइटिंग थोड़ा ज़्यादा देखने को मिलेगा। यहाँ पर Vivo T2X का जो सेल्फी है वहाँ पर एक नॉर्मल एक नेचुरल कलर और इसने लाइटिंग को काफ़ी अच्छी तरीके से बैलेंस किया हुआ है। यहाँ पर जब आप सेल्फी क्लिक करते हो यहाँ पर देखोगे पोर्ट्रेट मोड का ऑप्शन दिया गया है। यहाँ पर आप पोर्ट्रेट मोड में भी सेल्फी क्लिक कर सकते हो। कुछ सेल्फी हमने क्लिक भी किया है, फोटो के अंदर क्वालिटी देखोगे काफ़ी बेस्ट देखने को मिल जाता है। डायनेमिक रेंज को इसने काफ़ी अच्छी तरीके से बैलेंस किया हुआ है। Realme C55 के अंदर थोड़ा लाइटिंग आपको ज़्यादा देखने को मिलेगा, वहीं पर Vivo T2X के अंदर एक नॉर्मल एक नेचुरल कलर देखने को मिलेगा। लेकिन ब्लर इफेक्ट देखोगे दोनों स्मार्टफोन में काफ़ी प्रॉपर तरीके से ब्लर किया है।
Two hours later.
Okay okay, तो गाइज यहाँ पर अभी हो गया है रात। अब यहाँ पर कुछ फोटो नाइट मोड के अंदर भी क्लिक करते हैं। यहाँ पर हमने फोटो नाइट मोड के अंदर भी क्लिक किया, वो फोटो आपके साथ शेयर करता हूँ। बैक कैमरे से फोटो क्लिक करोगे तो यहाँ पर क्वालिटी काफ़ी अच्छा देखने को मिलता है, लेकिन यहाँ पर अगर आप फ्रंट कैमरे से नाइट मोड के अंदर फोटो क्लिक कर रहे हो पिक्सल बहुत ही ज़्यादा फट जाते हैं और बहुत ही ख़राब क्वालिटी देखने को मिलता है। अब आप लोगों के साथ शेयर करता हूँ अपना ओपिनियन। देखिए दोनों स्मार्टफोन से आप फोटो क्लिक करोगे क्वालिटी आपको काफ़ी बेस्ट देखने को मिलता है, क्वालिटी को लेकर कोई प्रॉब्लम नहीं है। हाँ, Realme C55 के अंदर थोड़ा लाइटिंग आपको ज़्यादा देखने को मिलता है, ये कलर को भी काफ़ी हद तक बूस्ट कर देता है। और इसके बैक कैमरे से पोर्ट्रेट मोड से फोटो क्लिक करोगे ये कभी-कभी बैकग्राउंड को ब्लर नहीं कर पाता, बॉर्डर को ब्लर नहीं कर पाता। वहीं पर Vivo T2X एक प्रॉपर तरीके से ब्लर करता है, जो फोटो निकल कर आता है वो नॉर्मल एक नेचुरल फोटो निकल कर आता है। अगर मैं आपको रिकमेंड करूंगा इस, देखो यहाँ पर प्राइस भी मैटर करता है। Realme C55 का सबसे लो वेरिएंट आपको ग्यारह हज़ार रुपये मिल जाएगा और यहाँ पर Vivo T2X का सबसे लो वेरिएंट आपको तेरह हज़ार रुपये मिल जाएगा। लेकिन Vivo T2X एक 5G smartphone है और यहाँ पर Realme C55 एक 4G smartphone है। देखो प्राइस के अकॉर्डिंग दोनों स्मार्टफोन अपने जगह पर काफ़ी बेस्ट है। उम्मीद करता हूँ गाइस आपको ये छोटी सी वीडियो पसंद आई होगी। पसंद आई होगी तो प्लीज़ यार वीडियो को लाइक कर देना और हाँ, इस वीडियो को बनाने के लिए हमने बहुत ज़्यादा मेहनत किया है तो लाइक ज़रूर कर देना। मैं आप लोगों से मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में।